नमस्कार दोस्तों, आज के इस UPSC terminology लेक्चर सीरीज में हम एक टर्म सीखेंगे बिदरी हस्तशिल्प। बिदरी हस्तशिल्प ये इम्पोर्टेंट है इसलिए कि अभी इसको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा पद्मश्री इनको मिला है। Bidri Shilp को इसमें पद्मश्री मिला है, इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। हम इसका एक MCQ सॉल्व करेंगे, फिर इसको सीखेंगे कि Bidri Shilp क्या है। Bidri Shilp के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से या कौन सा कथन सत्य है? पहला है, यह एक काष्ठ लकड़ी की हस्तशिल्प है, काष्ठ हस्तशिल्प है। इसका प्रारंभ कर्नाटक से माना जाता है और यह शिल्प फारसी कला से प्रेरित है। तो इसमें आपको बताना है कि, कि ऑप्शन ए सही है, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन, या उपरोक्त सभी, कौन से इसमें से सही है, ये आपको बताना है। इसका आंसर जाने से पहले पहले हम इसको सीख लेते हैं Bidri Shilp के बारे में। ये Bidri Shilp ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि इनके Bidri Shilp के एक शिल्पकार हैं जो बिदरी शिल्पकला को यूज करके अपना शिल्प निर्माण करते हैं, शाह रशीद अहमद कादरी। शाह रशीद अहमद कादरी, इनको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया, इसलिए ये न्यूज में था। और UPSC अधिकतर ऐसा एक दो क्वेश्चन जरूर देती है आर्ट कल्चर का कि जो हम लोग बुक में नहीं पढ़े रहते हैं और वो क्वेश्चन आ जाता है, वो करंट अफेयर से ही जनरली होते हैं। इसके बारे में जानते हैं। और Bidri Shilp को इम्पोर्टेंट ये है कि इसमें इसको जीआई टैग भी मिला है और इसके जो कलाकार हैं या शिल्पकार हैं उनको पद्मश्री भी मिला है, तो ये डबल इम्पोर्टेंट हो जाता है। यह कर्नाटक के बीदर शहर की एक धातु शिल्प है। कर्नाटक के बीदर शहर की एक धातु शिल्प हस्तकला है। और ये विकसित कब हुई? बहमनी शासकों के समय पर ये विकसित हुई। जब बहमनी शासकों का साम्राज्य चल रहा था तब ये विकसित हुई। और बहमनी शासकों के समय पर एक फारसी कारीगर आया था। यही बहमनी शासकों के अंतर्गत एक फारसी कारीगर आया था जो स्थानीय कारीगरों से काफ़ी प्रभावित था। और इसमें फारसी और स्थानीय कारीगर दोनों मिल के फिर बिदरी धातु धातु शिल्प का निर्माण किए। मतलब ये एक नई कला थी जिसमें फारसी और स्थानीय कारीगर दोनों का योगदान था बिदरी धातु शिल्प में। इसमें फूल, पत्ते और ज्यामितीय डिजाइनों का यूज किया जाता है और बेस धातु के रूप में पीतल का यूज करते हैं। पीतल और बर्क के लिए जो जड़ाई का काम करते हैं उसके लिए चांदी की तारों का यूज करते हैं। ये ध्यान रखिएगा, ये भी बन सकता है MCQ में कि चांदी की तारों का यूज किया जाता है, सोने की तारों का, तो सोने की तारों का यूज नहीं किया जाता, इसमें चांदी की तारों का यूज किया जाता है। और बेस धातु मतलब पी, पीतल का बेस होगा, इसके ऊपर जो भी जड़ाई का काम किया जाएगा वो चांदी की तारों से किया जाएगा। तो ये है Bidri Shilp। अब इसका एक इमेज देख लेते हैं तो और क्लियर हो जाएगा।
ये आप जो एक इमेज देख रहे हैं ये बिदरी हस्तशिल्प का ही है। इस ये एक डिब्बा है, बॉक्स है, जो कि लखनऊ में के म्यूजियम में एक रखा हुआ है। ये इसमें ये मछली की आकृति का एक डिब्बा बना हुआ है, संभवतः नवाब लोग पान वान रखने के लिए यूज करते रहे होंगे। तो इस जो आप बेस देख रहे हैं तो बेस मेटल इसका पीतल का बना हुआ है और जो व्हाइट कलर में आप इसमें देख रहे हैं तो ये चांदी का इसमें वर्किंग किया हुआ है। ये एक इसकी एक और इमेज है। तो ये बिदरी हस्तशिल्प का एक एग्जाम्पल है। एक और इसका एग्जाम्पल है ये आपके सामने, ये भी बिदरी हस्तशिल्प का ही एक एग्जाम्पल है। और ये हुक्का का शायद स्टैंड है, उसका बेस है, उस ये बिदरी हस्तशिल्प के द्वारा ही इसको भी बनाया गया है। तो अब चलते हैं अपने MCQ पे। तो यह एक काष्ठ की हस्तकला है, तो ये कथन गलत हो जाता है। ये काष्ठ की हस्तकला नहीं है, ये धातु हस्तकला है, धातु शिल्प हस्तकला है, ठीक। तो पहला कथन गलत है। दूसरा, इसका प्रारंभ कर्नाटक से माना जाता है, तो ये सही है, बहमनी साम्राज्य के अंतर्गत माना जाता है। यह शिल्प फारसी कला से प्रेरित है, तो ये भी सही है। जब फारसी एक कारीगर आया बहमनी साम्राज्य के अंतर्गत, तो वहाँ के लोकल जो कारीगर थे उनसे मिलके बिदरी हस्तशिल्प का निर्माण किया। तो इस तरह हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दो, दो और तीन सही हैं, केवल दो और तीन सही हैं, पहला कथन गलत है।